दोस्तों एक ये देखिए एक ये देखिए एक वो देखिए। ये है तीनों गद्दी डॉग और इसके मालिक हैं हेमंत भाई। हेमंत भाई कितने साल हो गए गद्दी डॉग रखते हुए?
अभी यह काम लॉकडाउन के बाद ही किया।
हम्म।
अभी दो तीन साल का होगा बट गाँव में और पहले से ही घर में एक एक डॉग मोस्टली हो ही हुआ होता ही था। यहाँ पे मोस्टली हम जब से हम बचपन से हैं, मैंने एक ना एक डॉग अपने घर में देखा ही है और रखा, रखते आए हमारे पूर्वज लोग।
हम्म।
इसके पीछे बहुत इंटरेस्टेड कहानी वगैरह है जो कि पुराने लोग डॉग एक ना एक तो हो गए होगा और अभी तो कुछ सालों से यहाँ पे बंदर का बोलबाला जैसे कि हमारे यहाँ खेती बाड़ी बंद हो गई तो लोग लोग क्या है जंगली क्या है, जंगली जानवर घर के नज़दीक आना शुरू हो गया।
हम्म।
तो ये बंदर बुंदर को भी पूरा भगा देगा।
हम्म।
अगर कोई किसी बंदर बंदर के साथ ही बचपन से रह रहा है तो उसके लिए भी नहीं करेगा। और बिल्ली वगैरह के लिए भी ये पूरा एग्रेसिव है। अभी आप ये देख सकते हो यहाँ पे घरों में मुर्गियाँ हैं, बे बेखौफ है क्योंकि उनको पता है कि यहाँ पे बिल्ली नहीं आ सकती तो वो हर समय चूंगते रहेंगे क्योंकि ये पूरा गार्डिंग है।
हम्म। तो घर में जैसे कोई तेंदुआ वगैरह आ गया Tiger वगैरह ऊपर से छलांग मार दी तो क्या करते हैं? इनका पहला रिएक्शन क्या होता है इन डॉग्स का?
पहले रिएक्शन तो यही है कि ये पहले अपने खुद अलर्ट हो जाएँगे, इनको एक स्मेल आनी शुरू हो जाएगी।
हम्म।
तो ये अगर मैं कभी बार अंदर ही रखता हूँ तो ये मेरे जहाँ पे ये रखता हूँ वहाँ पे भी तोड़ फोड़ ज़्यादा शुरू कर देते।
अच्छा तोड़ फोड़ कर देंगे शुरू।
हाँ कि हमको बाहर छोड़ो।
तो और क्या खासियत रहती है इस डॉग की? क्या हम कंपेयर करें कि जर्मन शेफर्ड ना लेकर बंदा ये वाला डॉग अडॉप्ट करे?
इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें मेंटेन करना कम है।
हम्म।
इसमें आप एक रेबीज का इंजेक्शन लगा दे कि कहीं किसी पे अटैक ना कर पाए, और इसमें एक बूस्टर लगा दीजिए बचपन में ही। और ज़्यादा इसमें कुछ मेंटेन नहीं है कि ऐसा नहीं है कि यार ये सो क्वालिटी बनाना हमको, ये वर्किंग लाइन है। ये आप देख सकते हो, ये दिख ही रहा है कि आप क्या वर्किंग लाइन है। ऐसा भी नहीं बोलूँगा कि सो क्वालिटी है, क्योंकि जो सो क्वालिटी में वो वर्किंग नहीं कर पाएगा।
हम्म।
और इसका ओवर वेट भी नहीं होगा, ये सुबह से शाम तक ये भागता रहेगा।
अच्छा भागता रहेगा इधर उधर।
हाँ मतलब अपनी गार्डिंग के लिए।
तो वजन कितना होना चाहिए इसका वैसे?
वजन वजन इसका ज़्यादा से ज़्यादा पचपन से साठ होगा मेल का, और फीमेल का चालीस से पैंतालीस इतना ही जाएगा।
तो ये आपके गाँव में जैसे मैंने देखा है तीन ही डॉग है जो पूरा गाँव संभाल रहे हैं मैक्सिमम या और भी हैं?
और भी हैं पर वो उतने नहीं है।
उतने वो नहीं है अटैकिंग वाले नहीं है ठीक है।
जी हाँ, वो थोड़ा बहुत मिक्सिंग हो रखी है उनमें भी ना, उनकी ब्लड लाइन में भी मिक्सिंग है। कोई कोई शॉर्ट कोट में ही आ गए, जैसे मैं बोलूँगा छोटे छोटे बालों वाला सब कुछ उसके पेरेंट्स एक अच्छी लाइन करा होगा, एक बेकार लाइन का रह गया होगा, इसलिए उसमें भी शॉर्ट कोट है।
अच्छा।
उसमें छोटे छोटे बाल हैं, अच्छी हेल्थ का है। आपको मैं अगर दिखेगा तो मैं रास्ते में बहुत सारे डॉग दिखाऊंगा।
तो ये वैसे आपने कहाँ से लाया था ये वाला?
ये मैंने उत्तराखंड के बैकुट इलाके से लाया हूँ, चरवा लोगों से लाया हूँ, अलग अलग जगह से, बहुत दूर दराज इलाके से लाए। ये ये जब मैंने लाया था तब ये सत्रह महीने का था।
अच्छा।
जी।
मतलब सत्रह महीने का लाए थे तो बच्चा नहीं लाए थे।
जी ना, बच्चा नहीं लाया। बच्चा वो तो बच, बच्चा वो ना के बराबर ही देंगे, वो तो थोड़ा रिलेटिव, वो थोड़ा ज़्यादा ही फोर्स करने के बाद उन्होंने ये दिया, थोड़ा उनके साथ रिलेशन था जो, तब उन्होंने मुझे ये वाला दे दिया।
तो क्या बच्चा वो देते नहीं है?
तो और क्या बताना चाहते हो इसके बारे में, गद्दी के बारे में?
अगर आप डॉग अगर प्रिपेयर करोगे तो एक बार ज़रूर इसको पालने का मौका दीजिए। ये ऐसा नहीं है कि ये उत्तराखंड से बाहर नहीं रहता, रहेगा अगर आप इसको बचपन से रहोगे। अगर आप बड़े से ले जाओगे तो इसमें वहाँ पे प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएगा।
तो बच्चों के साथ कैसा रहता है ये घर में?
बच्चों के साथ एकदम प्लेफुल है। हमारे यहाँ पर घर पे भी बच्चे ज़्यादा खेलने कूदने वाला नहीं है। अगर जैसे हिसाब से सोशलाइज किया हुआ है बच्चों का, बच्चों के साथ।
तो कलर कितने आते हैं इसके?
कलर इसमें मोस्टली दो कलर तो है ही, दो कलर ब्लैक टेन ज़्यादा है और ब्लैक है। पहले कभी टाइम में एक ही कलर के होते थे, तो उसमें जैसे कि युद्ध वगैरह पहले से ही शुरू हो रखे, भारत हो या कहीं भी हो, तो उसमें दो कलर की मिक्सिंग है। अगर आपको कोई सिंगल डॉग मिलेगा सिंगल कलर का तो ज़्यादा हैवी नहीं होगा, क्योंकि वही ओल्ड लाइन का कहा जाएगा। और दो कलर जैसे ये ब्लैक है, हल्का इसके चेस्ट में भी है, तो ये मिक्सिंग करके मतलब दो Bhotia अलग अलग कलर कलर करके इसको बनाया गया है।
अच्छा, ऐसे प्योर कलर ब्लैक आता है।
अगर प्योर जो भी एक कलर होगा आपको जो हिमालयन सीप डॉग दिखेगा वो आपको ज़्यादा भारी भरकम नहीं दिखेगा।
अच्छा, वो ज़्यादा भारी भरकम हो जाएगा, कम दिखेगा, कम दिखेगा।
नहीं नहीं, वो कम दिखेगा। हाँ, जैसे एग्जांपल वही है, सिंगल ही कलर की है, ब्लैक ही है, वो ज़्यादा बड़ी नहीं है।
हाँ हाँ। अच्छा, वो छोटे साइज़ की रह जाएगी।
हाँ, क्योंकि इसमें अगर दो कलर बना रखे हैं तो ज़्यादा भारी भरकम हो जाएगा।
ठीक है।
दो जैसे अलग अलग कलर के Bhotia रहे होंगे उनको उस टाइम से मिक्सिंग करने लिए पहले से चलता है, युद्ध वगैरह में इसका बहुत उपयोग हुआ है।
अच्छा, एक चीज़ और मेरे दिमाग में आती है, जैसे पाँच सात सौ भेड़ तो आम होती है गद्दियों के पास, तो कितने डॉग उन्होंने रखे होते हैं वहाँ पर?
जी। अब तो वो ज़्यादा रखने शुरू कर दिए, पहले वो दो से तीन रखते थे, अब वो क्वालिटी कम ही रह गई है।
अच्छा। अच्छा।
बट अभी भी इसमें कुछ कुछ गुण हैं जो इनको पास अलग है। कभी आप रोड साइड जाओगे, जैसे अभी भेड़ पालक ऊपर से नीचे, घुमंतु लोग ऊपर से नीचे जाएंगे तो वो डॉग इनके रोड साइड रहेंगे और जो भेड़ है वो उनकी सड़क साइड चली जाएगी।
अच्छा।
मतलब पहले ही अलर्ट जारी कर देंगे।
अच्छा, मैं अलर्ट जारी कर देते हैं और भेड़ों को भी इधर उधर से ले आते हैं इकट्ठा करके।
हाँ, अगर कहीं पे भेड़ नहीं आ रही तो उसके साथ ये ये क्या Bhotia डॉग उसी के साथ रहेंगे जब तक उसका मालिक या जब तक वो सेब हाथों में नहीं जाए।
तो इसका क्या नाम है भाई का?
इस इसका नाम है राजा।
अच्छा, तो ये मतलब ये पूरे गांव के में राजा बन के घूमता है ये।
सबका लाडला है ये।
तो ये वैसे इन्होंने घंटी क्यों बांध रखी है, अंधेरे में ये भाग जाता है तो पता लगता रहता है कि अभी राजा नीचे वाले गांव में गया है, अभी राजा ऊपर गया, और ये पूरी रात चौकीदारी करता रहता है। रात को सोता तो है नहीं ये,
रात को सोता भी नहीं, ना ही सोने देगा।
ना ही सोने देगा, लोगों को भी उठा के रखेगा। वो जैसे वो आते हैं ना चौकीदार वाले आते हैं ना जो लाठी बजाते रहते हैं, ना सोने ना सोने देंगे, वही हिसाब है इसका।
हाँ, अलर्ट जारी रहेगा इसका हर
और माता जी इसको करते हैं। माता जी क्या खिलाते हो इसको ऐसा?
रोटी खिलाते बेटा।
रोटी में क्या देते हो और?
सब्ज़ी दूध दही मट्ठा।
अच्छा, यही देते हो बस।
हाँ।
तो रोटी कौन सी होती है, आटे की होती है या कुछ और होता है?
आटे की रोटी झंगोरा।
अच्छा, जंगोरा।
झंगोरे।
जंगोरा क्या होता क्या है कि जंगोरा कुत्तों को बड़ा दिया जाता है यहाँ पर?
हाँ कुत्ता के भात तो कमज़ोर हो गए ना भात नहीं देते रोटी।
अच्छा, तो यहाँ पर एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट था कि अगर इसको खारिश हो जाए ना तो गंधक का इस्तेमाल किया जाता है, कोई दवाइयाँ नहीं इस्तेमाल किया जाता, सिर्फ एक टीका लगता है रेबिस वाला, ठीक है। और गंधक दे दे दी। और देसी दवाइयाँ वैसे और कौन कौन सी देते हो आप?
देसी दवाइयाँ इसका एक है, जैसे इसको तो कोई कोई भेड़ पालक ऐसे कर देते, जैसे कम उम्र का है तो इसको एक बुखार वगैरह आ जाता है, तो आपने बहुत सारे Bhotia डॉगों पे यहाँ पे नाक पे स्क्रैच देखो, कट देखा होगा, तो ये बचपन में इस पर गर्म चिमटा वगैरह लगाते थे, जो कि इसका अंदर का बुखार हो जाएगा।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
अब तो मेडिकल फैसिलिटीज़ बहुत आने लग गई।
हम्म।
अब तो नए नए लोगों के पास ये वाला, ये वाली लाइन बहुत कम दिखेंगी, क्योंकि अब मेडिकल फैसिलिटीज़ है तो उनके पास भी लगभग बुखार की वगैरह दवाई रख, सब अपने पास रख लेंगे। वो जो आप देखेंगे, आप बहुत सारी हिमाचल साइड, अपने उत्तरकाशी साइड यहाँ पे कट हो गई होगा, जिसको बचपन में डॉग को बुखार आता होगा।
वो
और इसमें ये कोई भी है, मार्च अप्रैल में ये महीना इनको बचाना बहुत चैलेंज हो जाता है, क्योंकि उस समय महीना चेंज होता है, मौसम चेंज होता है।
अच्छा। तो माता जी आपके लिए कुत्ते कितनी इंपॉर्टेंस रखते हैं? क्यों रखना जरूरी है कुत्ते आपके गांव में?
कुत्ता रखे हैं बेटा वे लिया रे खेती बाड़ी हमारे बांदर हटाउँदै सब्जी होंदे हमारे जब क्यारी में हमारे सब्जी होंदी तो हटाउँदा रखे खेती खेती बाड़ी।
देखिए बांदरों से बचाते हैं, सब्जी बचाते हैं, खेतों की रक्षा करते हैं।
हाँ।
और एक फार्मर के लिए पहाड़ी इलाके में कुत्ता बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बांदर आएंगे सब्जी बेकार कर देंगे, ख़राब कर देंगे, शेर आ गया तो उससे भी है। तो ये समझ लीजिए इनकी बेटे की तरह होता है। माता जी रात को कह रहे थे हमारे बच्चों की तरह ही रहता है और बच्चों की तरह ही रखते हैं। खुद खाना कम खा लेंगे लेकिन डॉग को खाना ज़रूर देंगे। और ये असली डॉग लवर तो ये हैं भाई, जो बिना किसी लालच के लगे हुए हैं। और डॉग वो देखिए, वो देखिए, <laughs> ये देखिए, ये अब भागने की तैयारी में है, क्योंकि एक फीमेल किसी और गांव में मेट सीजन पर है और यहाँ से ही स्मेल ले रहा है ये भाई साहब। ये राजा बना हुआ है इस टाइम पर। और हेमंत भाई क्या कहना चाहते हो इसके बारे में?
मैं यही कहूँगा कि अगर आप कोई भी डॉग पाले तो एक बार ज़रूर अपनी फैमिली और अपने दोस्तों के बीच Bhotia और गद्दी डॉग का जिक्र करें, जो कि उनको पालने में बहुत ईजी होगी। फर्स्ट ऑनर के लिए बहुत अच्छी ब्रीड है,
और ये इंडियन ब्रीड है, पहली बात।
इंडियन ब्रीड है। अभी इसको ज़्यादा ये मार्केट में अभी है नहीं, क्योंकि लोग अपनी इंडियन चीज़ को भूलते हैं, बाहर की चीज़ को हम ज़्यादा प्रिपेयर करते हैं, हमको बाहर की चीज़ों पे ज़्यादा भरोसा है।
राजा? राजा ए
और ये भाई ना कल मुझे अपनी कहानी सुना रहे थे। ये वैसे ना वैसे टॉप पर जाते हैं, वहाँ पर बक्कर वालों ने जब नवंबर दिसंबर में बच्चे दिए होते हैं, आठ दस बच्चे नॉर्मली हो जाते हैं इनके, तो वहाँ से वो चुन चुन के नीचे लाते हैं। और जो नीचे वाले ब्रीडर हैं या किसी ने घरों में रखना, वो इनके पास आते हैं पैदल, यहाँ से स- सात आठ किलोमीटर पैदल इनके पास आएंगे, वो चूज करके लेकर जाते हैं। मतलब कितना रिफाइन ब्लड होता जाता होता जाता है। आपको नॉलेज तो पूरी होगी होगी Bhotia की।
नॉलेज पूरी हो गई। अब अगर किसी को मैं अपना बच्चा देता हूँ तो मैं उसके साथ पूरी गारंटी लेता हूँ उस जब तक वो उसके पास है।
हम्म।
जैसे ये फीमेल है, इसके हल्के पैर नीचे से ब्लड क्योंकि मैंने इसको सीमेंट में रखा था कुछ कुछ टाइम के लिए, तो इसलिए उसके पैर टेढ़े हैं।
हम्म।
अब मैं कस्टमर को यही देता हूँ, यही बच्चा प्रिपेयर करता हूँ। अगर आपको आगे के लिए ख़राब निकलेगा तो नेक्स्ट सीजन आपको फ्री प्रिपेयर करूँगा।
हाँ, एक साल में एक बार बच्चे देती है ये।
जी हाँ, ऐसा नहीं कि इसको हम साल में दो बार मीटिंग कराएं, ऐसा भी नहीं है। इसको पालना लगभग ब्रीडिंग में एक चैलेंज है, साल में एक बार ही बच्चा दे। अब आपको पता है ब्रीडिंग में कोई फीमेल कभी बार खाली रह जाती है, ऐसे नहीं है कि इसको लालच बनाए, बस इसको अगर आप बनाते हो अपने स्वार्थ के लिए, इंसान के लिए और अपने घरों के लिए इसको ज़रूर प्रिपेयर करते हैं।
तो माता ये कितने टाइम खाना खाता है ये?
दो टाइम खाता बेटा।
सुबह शाम।
हाँ।
और दूध दे देते हो मा- गाय का, अ, भैंस का दे देते हो, पच जाता है इसको, कुछ नहीं होता।
भैंस का दूध हाँ।
दूध दही मिठाई झंगोरा रोटी।
देखिए जी, हम दवाइयों के चक्कर में पड़े हैं, हम दूध से परहेज रख रहे हैं और जो नेटिव लोग पालने वाले हैं वो दूध दही पर ही कुत्ता पाल रहे हैं। और ये देख लीजिए कंडीशन, मैं कहता हूँ बिल्कुल भारी भरकम में लग रहा है और फुर्तीला। अभी इसको छोड़ेंगे ना भाई साहब, ये हाथ में नहीं आएगा, फिर इसको पकड़ पकड़ के लाना पड़ेगा दूर दूर से।
एक वीडियो इसकी रात को अपने जैसे अंधेरा पड़ेगा अपने घर पे आ जाएगा।
और ये रात को घर में आता फिर वापिस, आप बता <laughs> दिन को भाग जाएगा, रात को आ जाएगा।
क्योंकि अभी थोड़ा इसका मीटिंग का मन चल रहा है।
हाँ, ये उसी कारण।
अभी ये जैसे हम इनको सुबह खोलेंगे अपने मोहल्ले के पूरा राउंड मार के आएँगे घर घर पे जाएँगे अपना जो जो किसी को कोई देता है अपनी स्वच्छा अनुसार खाएगा फिर घर पे आ जाएगा।
तो हेमंत भाई का भाई एज यूजुअल नंबर नीचे है। अगर आपको इससे ज़्यादा मेरे ख्याल से प्योरिटी और स्टैंडर्ड कहीं नहीं मिलेगा, यहीं की ब्रीड है, यहीं पर पली बड़ी है। और माता जी ने अपने हाथों से कभी बच्चे लिए हैं इनके अपने
बच्चा वो
हैं?
घर में, बच्चा देखा है कभी?
हाँ बच्चे देखे।
कितने, कितनी बार?
कितने बच्चे है
पाँच बच्चे मतलब कितनी बार बचे गए
हाँ पाँच बच्चा।
पांच बच्चा हुआ था, तो वो पाला अपने हाथ से?
हाँ। हाँ पाले मैंने।
अच्छा, घर में ही पाले।
हाँ घर में पाले बेटा।
आप औरों से हमारे बच,
ये तीन नाते हैं ना हमारे इनके साथ घूमते हैं तीन नाते।
अच्छा
बच्चे बच्चे।
अच्छा, नाते जो इनके बच्चे नाते हैं, दोता पोते।
ये हाँ ये लड़का है ना हमारा।
हम्म।
हाँ, ये देखिए, ये लड़का पीछे बैठा हुआ है।
ये लड़की का लड़का है।
ये
ये सारे मतलब ये एक ना फैमिली की तरह ही होता है डॉग।
हाँ इसके साथ घूमते हैं ये दोनों तीन लड़के।
हाँ, सारे इसके।
जैसे मैं बाहर में इधर उधर ही रहता तो घर के बच्चे इनको केयर करते थे।
सारे घुमाते गाँव में गाँव में घुमाते सारे।
<laughs>
लॉक कर रात को जैसे कि हम ज़्यादातर लॉक इसलिए कर देते कि किसी का पीछा ना करे। अब घर में कोई आता है तो जब तक अगर हमने आवाज़ नहीं दी तो उसको आने नहीं देंगे।
देखिए दोस्तों, आपके ना बड़ी देर से कमेंट आ रहे थे, भैया अच्छे Bhotia दिखाओ। भैया जहाँ की नस्ल है ना वहीं की दिखाऊंगा। मैं रॉटवेलर कवर करने सर्बिया जा रहा हूँ, जर्मनी जा रहा हूँ, क्यों? वहाँ की नस्ल है। वहाँ भी मैं ऐसे पहाड़ों में घूमूंगा और जो पुराने लोग होते थे ना, उनको नॉलेज होती थी एक एक कलर की। अभी ये दो बाल वाइट है, इनको पता होता है ये किसके कुत्ते के साथ मिक्स हुआ है, कौन से गद्दी वाले ने इसके साथ मिक्स किया है, कैसे बच्चे आए हैं। ये स्टैंडर्ड ऐसे ही मापा जाता है अभी तक, क्योंकि नॉन पेडिग्री में रजिस्टर्ड हो रहे हैं अभी केसीआई में। चार पांच पीढ़ियाँ लगेंगी तो तब जाके इसकी ब्लड लाइन मेंटेन होगी। बाकी तो इनकी जो पहाड़ी लोग हैं इनके तो दिमाग में होता है कि ये फलानी जगह से गद्दी आया है, इसका कुत्ता उसके साथ ब्याही है, ब्याही कहते हैं ना, तो ब्याही है, तो मतलब ये चलता रहता है इनका।
हाँ आप भी आई कहते हैं।
तो माता जी बड़ा अच्छा लगा आपसे मिलके, और खाना भी बड़ा अच्छा था, आपने खिलाया हमें।
हाँ।
वो वो माता जी कह रहे थे जो आजकल पहले हम चगोरा चगोरा जंगोरा
जंगोरा जंगोरा।
झंगोरा हाँ।
वो पहले आदमी खाते थे, आजकल ये कुत्तों को खिला रहे हैं। मतलब ये भी मॉडर्न हो रहे हैं धीरे धीरे। तो हमने बोला कि हमें भी जंगोरा खिला दीजिए आप।
अब होते नहीं बेटा। अब खेत में होते नहीं बेटा बंदर आ गए खेत में बुनना आते हैं बुनना भी।
होता नहीं है ना। और तो सभी खा लेते हैं, आदमी भी खा लेता है, पर हो,
ये को
हाँ, आदमी भी खा लेते हैं।
होता ही नहीं ना।
सको।
तो ये जी माता जी के ये भी बड़े पुत्र, बड़े पुत्र हैं,
हाँ जी, हाँ जी।
हाँ बड़ी पोता इन नाते हैं दोनों।
ये नाते हैं माता जी के, ये पूरी फैमिली है। और ये डॉग को ना एक फैमिली की तरह रखते हैं, मतलब इनके लिए कुत्ता नहीं है। अगर कुत्ता बोल दोगे ना तो इनके लिए अपशब्द है। मतलब ये समझे कि हमने जैसे बोल दिया आपने कुत्ता रखा, ये इनके लिए अपशब्द है, ये बच्चों की तरह रखते हैं, क्योंकि हमारे बच्चे तो बंदर भगाने नहीं जाएंगे, तो यही ब- बंदर को बचा रहे हैं, यही इनकी खेती को बचा रहे हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
एक बड़ा अच्छा रिश्ता होता है डॉग का लोगों के साथ। और भैया क्या कहना चाहते हो डॉग के बारे में, थोड़ा सा अपना बता दीजिए एक्सपीरियंस।
वो तजुर्बा।
तजुर्बा क्या है इसको देखो पहले आप फिर बताओ तजुर्बा।
हाँ।
मतलब ये डरता नहीं है।
डरता नहीं है।
हाँ।
मतलब ये शेर के आगे आगे जाएगा, पीछे नहीं है।
ये आगे आगे जाए कोई दिक्कत नहीं। पहले तो ये
ये डॉग ऐसा बाकी डॉग ना पीछे भोंकते भोंकते आएँगे, ये भाई साहब आगे से जाके अटैक करेगा, ऐसा कहने का मतलब है।
ये मतलब कि कोई इंसान आए किसी को डराता नहीं है बस अपने आप लेटा रहता है। और इसको छेड़ दिया तो छोड़ता भी नहीं है फिर।
ये ब्लड है, इसके खून में है ये सब चीज।
हाँ ये छोड़ता भी नहीं। और जैसे मतलब ऐसे छोटे मोटे बच्चे इसे डराते हैं तो ये छेड़ता नहीं। अब जो ज़बरदस्ती आते हैं तो छोड़ ये भी नहीं छोड़ता फिर।
अच्छा। ये भी नहीं छोड़ता।
फिर तो ये गला पकड़ देता है। फिर
अगर ये
अच्छा।
इसके लठ मारो चाहे कुछ मारो छोड़ेगा ही नहीं।
बाहर के डॉग के लिए बहुत एग्रेसिव है, वैसे कुछ नहीं करेगा अगर इसके साथ किसी कुत्ते ने छेड़ दिया, वैसे लड़ेगा ही नहीं। फिर ये ज़्यादा नहीं, इसका एक लॉक करेगा, तब तक नहीं छोड़ेगा जब तक उसने हाथ या मतलब थोड़ा उसने हार नहीं मानी।
मतलब अपने मालिक के लिए वफादार है, सिंपल सी बात है, मालिक के लिए।
वफादार। अगर हम रात को कहीं भी जाएँगे, हम इसको जैसे और डॉग है आदमी के पीछे भी जल्दी आगे आगे अपना आप चलेगा, ये आगे चलेगा।
हम्म। हाँ ये आगे चल रहा था।
शायद आपने रात को भी।
ये रात को हमें सड़क पर लेने आया था भाई साहब, यहाँ से पैदल ही ऊपर चला गया था। हमारी गाड़ी का हॉर्न मारते ही माता जी ने इसको खोला, ये चला गया अपने आप ऊपर और ये हमें नीचे लेकर आया आगे आगे चल के।
हाँ।
मतलब ये कोई अटैक आगे से कर देता तो ये भाई साहब बिल्कुल नहीं छोड़ता उसको।
हाँ।
तो चलिए ये छोटी सी एक कहानी थी, एपिसोड टाइप बन गया। तो हेमंत भाई के साथ वैसे तो हम पूरा दिन रहेंगे और भी हम डॉग्स देखने की कोशिश करेंगे अच्छे अच्छे कहाँ पर है। और ये बड़ा प्यारा राजा, तो भैया का नंबर नीचे आप कांटेक्ट कर सकते हो। थैंक यू माता जी, थैंक यू.